हमसे प्रशासन से निवेदन है कि थाना प्रभारी हो या एसपी महोदय हो या डीएसपी महोदय हो, उनसे मैं गुहार लगा रहा हूँ, हम लोग को जान माल का खतरा है सर। मेरा यही एक लड़का
इधर
गोली चल गया, मेरा लड़का के साथ कुछ अनहोनी हो जाता, हम लोग कैसे रहते सर बताइए।
गोली चलाया गोली चलाया तो हमको हम साउंड दिया, ठीक है सर, सुनाया तो हमको लगा कि हम बाल बाल बच गए, हमको गोली लगा नहीं।
हम्म।
क्राइम का जोन एक बन गया, आदापुर अपना क्षेत्र जोन बन गया है। हर जगह कोई बात बात में गोली चलाना, बात बात में किसी का पैसा छीनना, मोटरसाइकिल चोरी करना।
तो नमस्कार, आप देख रहे हैं khabar aar paar और अभी मैं मौजूद हूँ भवनहरी टावर चौक के पास और आप देख सकते हैं मेरे बगल में शिवा राज जी हैं और इनके पिताजी हैं अ, विजय कुमार जी और इनका यह एक दुकान है और यहाँ पे साइबर का काम होता है और एक बैंक भी है। तो चलिए हम इनसे बात करेंगे कि ये शनिवार के दिन जा रहे थे, किसी ने इनको बुलाया और बुलाने के बाद इन पर हमला किया गया, बंदूक चला दिया गया और वह बंदूक की गोली कमर को छूते हुए निकल गई।
जी।
बाल बाल तो बच गए, भगवान का शुक्र है कि भगवान ने इनको बचा लिया, लेकिन वो कौन थे गोली चलाने वाले, क्या एफ आई आर हुआ कि नहीं हुआ, तो चलिए इनसे ही जानते हैं। अ, सबसे पहले तो आपका स्वागत है हमारे चैनल में।
जी सर।
तो क्या कै, अ, क्या कुछ हुआ उस दिन, कैसे हुआ ये सब?
सर मेरा नाम शिवाराज है, लोग ऐसे गोलू करके बोलता है लोग।
हम्म। हम्म।
जिस दिन आठ आठ तारीख को शाम साढ़े छः के आसपास जब मतलब कोई आदमी मतलब दो तीन दिन से मेरे फ़ोन खरीदने के लिए बोल रहा था, जिसका मतलब बिनसुरुआ का है एक आदमी, उसका अभिजीत कुमार।
हम्म। हम्म। कौन नाम क्या है उसका? अच्छा।
और दूसरा आदमी नाम विशाल कुमार।
हम्म।
विशाल जो है मेरे मेरे पड़ोसी है, मामा मतलब लगते हैं, ठीक है।
हम्म। हम्म।
वहीं हमको ज़्यादा फ़ोन करके मतलब बोल रहे थे कि मोबाइल तुमको बेचना है, तुम आओ, दो तीन दिन से, ठीक है। तो हम आठ मतलब आठ तारीख को साढ़े छः के आसपास मतलब अपने दुकान बंद करके यहाँ से निकले।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो बोले कि डायरेक्ट मतलब कलवारी मजरिया आने के लिए। हम बोले कि हम वहाँ नहीं आएंगे, बिंसपुरा तक आप उधर से आ जाइए।
हम्म। हम्म, हम्म।
तो हम वहाँ जब चौक पे बिंसपुरवा बाज़ार चौक पे जाके रुका तो उनके पास फ़ोन किया तो बोले कि हम आ रहे हैं, ठीक है, आ रहे हैं।
हम्म। हम्म, हम्म।
तो हम वहाँ मतलब भोज खा रहे हैं, आ रहे हैं। तो हम उस दिन मतलब दस पंद्रह मिनट वहाँ पर रुके।
हम्म।
रुकने के बाद फिर से फ़ोन किया तो बोल रहे हैं कि हमें में लेट है, थोड़ा टाइम लगेगा।
हम्म।
तो फिर दूसरा जो आदमी फ़ोन मेरा उनके थ्रू जो फ़ोन बिकवा रहे थे अभिजीत कुमार से, तो उनके उनका नंबर लिया अभिजीत कुमार का।
हम्म। हम्म।
फिर से उसके पास हम फ़ोन किया तो वो आदमी बोला कि हमको फ़ोन नहीं खरीदना है। पहले पूछा कि तुम्हारा तुम कहाँ हैं, तो मैंने बताया कि बाज़ार पे।
हम्म।
बताने के बाद उससे वो बोला कि हमको फ़ोन वोन नहीं खरीदना, ये सब फेर में मत पड़ो।
हम्म।
जब पूछा, जब बोल दिया तो उसका हम फ़ोन कट कर दिए और ये आदमी को बोले, विशाल जिसका नाम है, मेरा फ़ोन बेचवा रहा था, उसको बोला कि जब तुम वो फ़ोन खरीदने के लिए रेडी नहीं है तो आप काहे से बोल रहे हैं, आप बुला रहे हैं, दो दिन से तीन से फ़ोन कर रहे हैं कि जब फ़ोन खरीदना ही नहीं है तो हमको भी परेशान कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
तो सर वो रास्ता से हम कभी जाते थे नहीं, ये रास्ता से जा, मतलब हम जा रहे थे जिस दिन दो ही आदमी को पता था कि हम आज इस रास्ते से जाने वाले हैं।
हम्म,
जब बाज़ार चौक से हम थोड़ा मतलब आगे गए बिंसपुरवा के हेले और गुलरिया के बीच में तो तीन आदमी सर तालाब के किनारे खड़ा था लोग।
हम्म, हम्म।
जो बीच वाला आदमी भी हम पे हाथ रोकने का कोशिश किया तो मैंने अपना गाड़ी नहीं रोका, ठीक है।
उन उन लोग बाइक से थे कि?
नहीं, बाइक रास्ते पर नहीं था, कहीं यहीं छुपाया होगा लोग।
अच्छा। हम्म, हम्म,
तो रोकने का कोशिश किया तो सर हम हाथ अपना मतलब बाइक अपना नहीं रोके।
हम्म,
उसके बाद जब बाइक नहीं रोके वहाँ स्पीड हम कर दिए अपना बाइक। आगे गए तो लास्ट वाला व्यक्ति था जो आगे था उसके आगे थर्ड स्टेप में तो अपना गन लिया था।
हम्म,
गन ले वो ऐसे ऐसे कर रहा था, रुको रुको हम अपना गाड़ी नहीं रोके तो पीछे से हम पे गोली चलाया।
हम्म। मतलब गन दिखा रहा था पहले, मतलब आपको लगा कि डरवा रहा है, खिलौना होगा।
हाँ। हाँ डर हाँ तो हम अपना गाड़ी नहीं रोके तो पीछे से गोली चलाया।
हम्म, हम्म,
गोली चलाया तो हमको हम साउंड दिया, ठीक है सर, सुनाया तो हमको लगा कि हम बाल बाल बच गए, हमको गोली लगा नहीं है।
हम्म,
भले गुलरिया गांव में घुसे, वहाँ मतलब गांव के स्थानीय निवासी लोग था, उनसे मैंने बोला कि चलिए हमारे पे ऊपर गोली चला है, गोली चला है तो वो लोग हमारे साथ यहाँ पे आए और तब तक वो व्यक्ति जो अपरा हम पे गोली चलाया था लोग वो भाग चुका था।
हम्म,
फिर कल सुबह में जो अभिजीत नाम का लड़का था वो बोला कि कि तुम क्या हाल है, हम बोले ठीक है। बोला कि, कि जो भी गोली चलाया है बचा के चलाया है, अगर लग भी जाता मार भी देता तो तुम और हम क्या कर लेते, ये बात वो बोला लड़का, ठीक है।
हम्म, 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 हम्म।
उससे बाद उसके बाद उससे हमको बात उत नहीं हुआ है, ठीक है।
अच्छा, एफ आई आर हो गया है।
हाँ, उसके बाद हम थाना वाना में गए, फिर से ही बात बोले और जाके उसका मतलब कार्रवाई वारवाई हम किए हैं।
अच्छा सुनिए,
जब गोली लगने के बाद सर हमको महसूस नहीं हुआ था। जब वहाँ गुलरिया गांव में गए तब कोई बोला कि तुम्हारे जांग मतलब डांट से ब्लड आ रहा है, तो मैंने देखा टी शर्ट ये वाला नीचे वाला टी शर्ट था सर, ठीक है।
ब्लड आ रहा है। हाँ, ये ये भी फटा था।
हाँ, ये गोली छेद के निकला हुआ था, ठीक है।
अच्छा।
उसके बाद से सर की मतलब जीन्स वो ब्लैक कलर का जीन्स था, वो छेद के बेल्ट के छेदे हुए गोली निकला हुआ था।
हाँ, हाँ। हम्म,
उसके बाद मेरे गोली जो डा-, डाँड़ के जो ऊपरा वाला मांस से छेद के निकला हुआ था।
हम्म, हम्म। अच्छा, तो पहले से उस व्यक्ति से किसी प्रकार का दुश्मनी था या झगड़ा वगड़ा कभी हुआ था?
ना दुश्मनी कोई नहीं था, नहीं सर।
सकते हैं किस तरह से आदापुर थाना में जाकर के एफआईआर तो कर चुके हैं, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि आदापुर थाना में इस तरह की घटनाएं पहली नहीं है। यह घटनाएं लगातार बढ़ती जा रही है। आखिर क्यों बढ़ती जा रही है, कहीं ना कहीं यह प्रशासन को चुनौती दे रहा है। तो चलिए, इनके पिताजी हैं विजय जी, इनसे हम बात करेंगे कि
सर मेरा नाम विजय कुमार हुआ, मैं भेड़ियारी का स्थायी निवासी हूँ। मैं तो पूर्व में बहुत इससे पहले हम लोग बहुत क्षति में हैं। ये दुकान एक है मेरे रोजी रोटी के लिए, मेरा घर द्वार सब बिका गया कर्जा के चलते, पैसा के हम लोग बहुत अस्त व्यस्त हैं। यहाँ से प्रभु यादव के घर में हम लोग रहते हैं, रेंटन में रहते हैं। एक लड़का है कमाता है, हम लोग को रोजी रोटी अभी चल रहा है। मेरा भेड़ियारी सब कुछ था लेकिन सब बिक गया है आज के डेट में, एक पे कुछ नहीं है मेरा।
हम लड़का जा रहा था डेली रक्सौल आना जाना था। जेली जा रहा था कभी इधर नहर से कभी इस रास्ता से। उस दिन यहाँ से क्रॉस करके लोग को बुलाया कि मोबाइल खरीद बेचने के लिए गया है। जैसे बिशनपुरवा से निकला गुलरिया के सरे में सर इस पर हमला हुआ, गोली चलाया लोग। उसके बाद अभिजीत सिंह जो अवधेश सिंह के भतीजा हैं, वो इसकर फिर दोबारा कॉल कर अवधेश सिंह के सॉरी अवधेश सिंह के पोता है, उसका बैकग्राउंड पहले से भी रक्सौल में ख़राब है। और जो और लड़का था इधर इतना सर क्राइम का जोन एक बन गया, आदापुर अपना क्षेत्र जोन बन गया है। हर जगह कोई बात बात में गोली चलाना, बात बात में किसी का पैसा छीनना, मोटरसाइकिल चोरी करना, ये अपना आदापुर। हम लोग सर ये दुकान मेरा पाँच साल से है, हम यहाँ रहते हैं। इधर बीच में कोई स्थिति खराब होने के कारण मैं खलीलाबाद रह के अपने कपड़ा का व्यवसाय कर रहा हूँ अभी पाँच छः महीने से। लड़का यहाँ बैठता है। अब बताइए इधर गोली चल गया, मेरा लड़का के साथ कुछ अनहोनी हो जाता, हम लोग कैसे रहते सर बताइए।
बताइए, गरीब आदमी के साथ किसका भाई दुश्मनी होगा?
मेरा कोई सहारा नहीं है सर।
किसी से दुश्मनी है क्या?
दुश्मनी तो नहीं है सर, लेकिन हम पूर्व में पैसे कुछ हमको दिया था लोग, उसके चलते हमको बहुत सताया गया, धमकी दिया गया, कुछ भी बोला गया तो हम उसके चलते यहाँ से हट के चले गए अपना कि कमा के पैसा देंगे किसी का।
हम्म।
अभी पैंतीस लाख का ज़मीन बेचा, पैसा सबको दे दिए, चार पाँच लाख रुपए बाकी है, तो हम सोचे कि कमा कमा धीरे धीरे करके दे देंगे, फिर अपना यहाँ रहेंगे। अब जब जैसे सुना हम खलीलाबाद थे उस दिन साढ़े आठ में हमको खबर किया यहाँ से कोई जावेद भाई हमारे गांव के फ़ोन किए कि तुम्हारे लड़का को गोली लगा है। हम वहाँ से भागे भागे सर अभी अभी तुरंत आपके सामने आ रहे हैं।
देखिए ये शनिवार की घटना है, लेकिन इनके पिताजी नहीं थे, आज अभी आ रहे हैं, बस अभी से कुछ क्षण पहले, एक दो मिनट पहले आए हैं और देख सकते हैं किस तरह से भागे दौड़े आ रहे हैं। भाई लाजमी है कि जब बेटा के ऊपर गोली चलेगा तो बाप का मतलब कि क्या बीतेगा बाप के ऊपर, आंख से आंसू रुक नहीं रहा है। लेकिन क्या कहना चाहेंगे प्रशासन से आप?
सर हम पर, हमसे प्रशासन से निवेदन है कि थाना प्रभारी हो या एसपी महोदय हो या डीएसपी महोदय हो, उनसे मैं गुहार लगा रहा हूँ, हम लोग को जान माल के खतरा है सर। मेरा यही एक लड़का।
अच्छा मत रहिए, सब ठीक होगा। प्रशासन पर भरोसा रखिए, न्याय न्याय पर भरोसा रखिए, आपको न्याय मिलेगा।
जी
न्याय को दबाया जा सकता है कुछ दिन के लिए, लेकिन एक ना एक दिन तो जीत होती है सत्य की।
बोलिए सर, उसमें कोई बनावटी बात नहीं है, गोली चलाया गया है। अब उसको गोली थोड़ा इधर उधर होके अगर लगता है तो बोलिए जब वो बचता लड़का बचा है, भगवान के ईश्वर की कृपा से बचा है। किसी का हम लोग बिगाड़े नहीं है तो भगवान हमारा भी नहीं बिगाड़े हैं।
चलिए अब देखने वाली बात यह है कि आदापुर प्रशासन किस तरह से निष्पक्ष रूप से जांच कर रही है और जो आरोपी है उसको किस तरह से पकड़ रही है। अब देखने वाली बात यही है। तब तक के लिए आप देखते रहिए khabar aar paar. जय हिंद।